कि सबका multiplier impact election पर होगा और करनाटेक में हो सकता है कि हो back of mind में वहाँ के voters में ये बात होगी लेकिन Congress Party ने इस मुद्दे को करनाटेक के चुनाब में मुद्दा नहीं बनाया है प्रकाशी अच्छा कि ना उन्होंने मुद्दा नहीं किया इसका मतलब ही Congress की इसमें maturity दिखती है इस election के अंदर मैं राहूल गांदी का अभिननदन इसलिए करूंगा कि उन्होंने उनके जो फाल्तू के बातू नहीं नेता थे उन्होंने दूर रखे प्लस उन्होंने अभी राहूल गांदी देखो यह पूरे election चारी बात कर रहा था बाकि ना मोदी था ना अडानी था ना कुछ था उन्होंने बिल्कुल सिंपल सिंपल जो करनाटक के जंतास से संबंदी किसानों का मुद्दा है बाद मेरे उजगारी का मुद्दा है यह ऐ यह बात तो बिल्कुल पक्की है ठेक है आखरी में धरूब जी बहुत ही यह इसको हम concluding remarks भी कहेंगे शो का क्योंकि एक घंटा होने जा रहा है यह जो प्रकास जी कह रहे थे अभी कि उधर ठाकरे के साथ जो बेभार हुआ हाला कि उधर ठाकरे ने कोई अच्छा बेभार किया था भारती जनता पार्टी के साथ वो टिट फॉर टैट हुआ है लेकिन एक सेमपैथी जनरली जनता के मन में यह गई होगी बात कि इसका निसान भी चला गया पार्टी भी चली गई तो एक सेमपैथी उनके पास चली गई दूसरी बात यह कि अभी जो फूलूल बरसा में जा रहा है कि ये घलत हो रहा है ये ठीक बात नहीं है वो सब भी कहीं न कहीं करनाटक के चुनाब में दिखेगा तो ये एंगर भी लोगों के जहन में है और इसलिए कॉंग्रेस भी बड़ी चत्राई से खाली राहूल राहूल नहीं कह रहे थे उन्होंने मुद्दे को सामने रखा और एक जैसा भी प्रकाजी ने कहा कि एक मिचॉरिटी का प्रदर्शन कर रहे हैं राहूल गांदी तो क्या ये अगर ये सारी बात सही है तो ये चुनाब मोदी के खिलाब एंटी इंक्रमेंसी हो जाएगा क्या कल हमने चर्चा की थी कि ये बासबराज के खिलाब होगा तो प्रकाजी के बात से लगता है कि मोदी के खिलाब हो जाएगा देखिए जो कैचुआ है कि इंदिय चुनाब आयो उसने केंचु आगा रोल किया है ये वाली बातें सब के सामने दीमें दीमें आने लगी उसके अलावा जो नरिंदर मोजी जी का भी प्रधान मंत्री की तरह ब्यवार ना होके तो इसे बहुत सार है बुद्धिजी भी बर्ध में तो निराशा हो रही है कि हम लोग देश आवे परदा रहा है या हम लोग प्रातर पीछे जा रहे हैं लेकिन जमीनि क्या वह रहा है यह तो पक्का है कि कनातक में सबसे जालगा को सबसक्ता है क्या है यह पता लगा है कि सेहरों में भी 501 सीट जो कांघरेस को मिली थी कि निकाश सहरी चेक्ट का बर्चस स्वेर्च लेकिन जो बात हो रहे हैं कि कांग्रेस का बोट इंगने लास्ट में भी कांग्रेस को वोट तो ज्यादा मिले थे लेकिन सीट है नहीं मेली थी उसका कान यह कुछ एरिया के अंदर जैसे मेसूर के पास पास तो JDS का पंटॉल है PJP का है पसाथ में जैसे लिंगाई तो जो जाती है उनके साथ थी Congress के साथ घोसिच जाती अभी तब कोई नहीं थी, अभी ये जग्दी सेटकार जो निकल के गए हैं उसके बाद यदि रिंगाई कांग्रेस की तरफ गया तो कांग्रेस को बहुत जो एज मिलने वाली है और साथ ही साथ यदि जैसे स्रीकान जी कल कह रहे थे के 2% फाइदा भूदी को हो सकता है इस बजन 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 तो 2% फाइदा मुसल्मानों के कांग्रेस को नहीं हो सकता है तो वो मेरे कहल से तीरिंग जाएगा और यहां तक यदि कांग इतने सब करने के बाद जुद भी कांग्रेस जीत जाती है तो भारतिये जनता पार्टी को बहुत ज्यादा नुकसान होगा तो भारतिये जनता पार्टी के ग्रुदी ये दरमबाली इमेज उसको नुक्सान होगा कि उसको नकार दिया जंता ने और उस सहर उस कनाटका ने जिस कनाटका के आज की रेट में पूरे हिंदुस्तान के हर सहर का पड़ा लिखा हुआ वहाँ पर है वो आज की रेट में कॉस्मो पॉलिटन स्टेट है ठीक है आपने बात कह दी मैं समझ गया एकदम बहुत शांदार आपने बात कही कि जो कॉस्मो पॉलिटन स्टेट है जो स्ट्रक्शर है एक प्रकार से अकेला बैंगलोर सहर जो है या बैंगलोर मैंगलोर मेंशूर इस सब का जो एक स्ट्रक्शर है वो एक कॉस्मो हो जाएंगे नरेंदर मोधी आउट हो जाएंगे और अगर क्वाटर फाइनल में नरेंदर मोधी आउट हो जाएंगे तो सेमी फाइनल नरेंदर मोधी को जीतना किसी भी कीमत पर जरूरी होगा और अगर सेमी फाइनल में नरेंद्र मोदी नहीं जीते तो ultimate जो final है 2024 का उसमें बहुत खत्रा हो सकता है मोदी के लिए और जो प्रकाशनिय भी कह रहे थे कि करनाटक के चुनाब के बाद भारती जंता पार्टी में भगदर मच सकती है क्योंकि ये election year है क्योंकि match शुरू हो चुका है ये 2022, 2020 ये 2020 का वक्त नहीं है ये 2023 का वक्त है 24 मई में तो केंद्र में सरकार बन जानी है अप्रिन में चुनाब होने हैं इसलिए इस साल का हर चुनाब quarter final, semi final, quarter final, semi final ही होगा और दोनों में नरेंद्र मोदी को जीतना पड़ेगा अन्यता नरेंद्र मोदी के लिए खत्रे की घंटी बजनी शुरू हो जाएगी और आज के डिवेट का सबसे महत्तपूर्ण इशू ये था कि क्या Congress Party संगठित हो करके नरेंद्र मोदी के खिलाफ खड़ी हो पाएगी और अगर करनाटक चुनाब Congress Party जीत जाती है बताएगा या दूसरे दनी हम इस मुझे पर चक्चा करेंगे प्रकाश पोरे जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया विदार ची आपका शुक्रिया नीलो हमारे साथ थी और स्रिकांत हमारे साथ थे धुरुब अगरबाल साहब आपका भी शुक्रिया कल रात नौबजे हमारी आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए आशुतोस करना दीचिए